नमस्कार, सत श्री अकाल, राम राम। सभी किसान भाइयों का स्वागत है आपके अपने चैनल RB सलाहकार में। और आज आप जिस तरीके से आपने ये तस्वीर देखी होगी चने की, और चने की खेती में मैं आया हुआ हूँ राजस्थान में, और यहाँ पर कुछ फील्ड भी देखने थे, कुछ किसानों से मिलना था। तो एक्चुअली सर साथियों, चने पे भी काफ़ी अच्छा मुनाफा ले सकते हैं हम किसान भाई, अगर इसकी थोड़ी सी देख रेख करें और इसके बारे में थोड़ा सा जानें तो बहुत बढ़िया मुनाफे की खेती है, कम खर्चे की, कम पानी की, और बहुत ही अच्छी पैदावार हम चने से ले सकते हैं। बस अर्थ इसके बारे में थोड़ा सा जानना ज़रूरी है। साथियों, चना एक दलहनी फसलों में से एक है और काफ़ी मात्रा के अंदर राजस्थान में इसकी बिजाई की जाती है। अभी तो इसे बिरानी के साथ साथ नहरी भी चना जो है उसकी बिजाई करते हैं। ख़ासतौर पर सभी इलाकों में चने की बिजाई होनी शुरू हो गई है। साथियों, दलहनी फसल है तो इसका मतलब ये है साथियों कि इसके अंदर जड़ों के अंदर राइजोबियम की गांठें बनती है और उसके माध्यम से उसे नाइट्रोजन उपलब्ध होती है और अगली फसल के लिए भी चना है जो नाइट्रोजन अपने खेत में अब छोड़ के जाता है। तो राइजोबियम एक बैक्टीरिया का नाम है सर, और वो बैक्टीरिया मैक्स पावर नाम का एक प्रोडक्ट है मैक्स ग्रो कंपनी का, उसमें भरपूर मात्रा के अंदर है। तो मेरा आपसे छोटी सी वीडियो के अंदर यही कहना चाहूँगा साथियों कि चने के अंदर मुख्य रूप से हमारे को खुराक की बात करें तो मैक्स पावर अकेला ही बहुत है, इसमें किसी प्रकार की और ज़रूरत नहीं है। मैक्स पावर का अगर आप दो सप्रे, सिर्फ दो सप्रे मात्र खर्चा है, सिर्फ दो सप्रे चने के अंदर आप मैक्स पावर के कर देते हैं तो साथियों आप हैरान हो जाएंगे कि पैदावार बहुत ज़बरदस्त होएगी, घेघरी अच्छी लगेगी, दाना बढ़िया बनेगा। और इसके अंदर एक सप्रे अभी करें और एक सप्रे जब फूल की स्टेज होती है उस समय करें। और साथियों बता दें कि इसके अंदर फंगस का अटैक भी काफ़ी आता है, जड़ों के अंदर फंगस में लगती है, उखेड़ा रोग इसे बोलते हैं, तो इसके लिए भी इसको ध्यान रखना है। फंगिसाइड स्प्रे से ज़्यादा बेटर रहता है कि बिजाई से पहले इसमें हम स्प्रे का प्रयोग करें तो ज़्यादा इसका अच्छा रिजल्ट आता है। लेकिन बहुत सारे किसान ऐसे हैं जो दवाई का प्रयोग जो है वो पहले नहीं करते हैं और बाद में जब समस्या आ जाती है तो उस समय हम इस पर दवाई डालते हैं तो वो कम असर करती है। दूसरा साथियों, चने की खेती के अंदर एक आपको बता दें कि कीड़ा या लट बोल सकते हैं, इसमें अमेरिकन सुंडी का अटैक होता है, लट का अटैक होता है, जो घेघरी के घेघरी को खा जाती है, दाने को खा जाती है, उस तने को ख़त्म कर देती है। तो उसके बचाने के लिए साथियों इसमें एडवांस में ध्यान रखना चाहिए। और इसके लिए आप कोई भी हल्की फुल्की मेलाथियान जैसी स्प्रे कर सकते हैं, एक दो स्प्रे बीच में कर सकते हैं। काफ़ी ठंडी तेज़ हवा चल रही है आज और साथियों, इसके अंदर आप समय समय के हिसाब से खेत में चक्कर लगाएंगे तो आपको पता चल जाएगा कि कीड़े का अटैक ना हो। सिर्फ एक लट से बचाना है, दूसरा मैक्स पावर का दो स्प्रे करना है, बहुत अच्छी पैदावार ले सकते हो। इसकी विस्तार से जानकारी साथियों एक अलग से बैठ के वीडियो बनाएंगे। अभी कुछ बूंदाबांदी सी भी हो रही है जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो बूंदाबांदी में थोड़ा सा वीडियो बनाना भी थोड़ा मुश्किल है, लेकिन फिर भी मैं आया फील्ड में देखा तो मैंने इसको आपके सामने पेश किया। और यहाँ पर इन किसान भाइयों ने सौर ऊर्जा की प्लेटें लगा रखी है और एक डिग्गी का विशेष प्रबंध किया गया है और प्लास्टिक की डिग्गी है। इसकी मेरे को लगता है कि मैं एक अलग सी वीडियो बना के आपके साथ शेयर करूं ताकि उसमें अच्छा लगे आपको कि प्लास्टिक के जो कागज़ होता है पॉलीथीन का, उससे डिग्गी कैसे बनती है और पानी स्टोर करके हम खेती में अधिक मुनाफा कैसे ले सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही साथियों। चने के बारे में और अगर विस्तार से कुछ पूछना है, जानना है तो कमेंट कर सकते हैं, मैं आपका ज़रूर रिप्लाई करूंगा। और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अपने सभी दोस्तों में शेयर करें और साथियों आप बने रहें हमारे साथ। हम हर प्रकार से खेतीबाड़ी की जानकारी लेकर आपके साथ आते रहेंगे। मैं आपका दोस्त किसान सलाहकार ramesh Bhambhu.